विधानसभा जायजा लेने के लिए हम पहुंचे दरअसल Ambala शहर। Ambala शहर इसलिए भी खास है क्योंकि यहाँ से मौजूदा विधायक वो भी भारतीय जनता पार्टी के हैं और मनोहर लाल की सरकार ने कहा कि उन्होंने समान विकास किया है। लेकिन चुनाव इसलिए भी दिलचस्प है यहाँ का क्योंकि यहाँ से ये कयास लगाया जा रहा है कि जो पूर्व केंद्रीय मंत्री वो भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं। उसके अलावा राज्यसभा सदस्य ने पूरा एरिया कमान संभाल लिया। आखिर congress, bjp तथा तमाम जो दल है वो मिलकर जो चुनाव लड़ने जा रहे हैं वो bjp के खिलाफ, उनका वजूद क्या रहेगा? लोग कहते हैं विकास कार्य नहीं हुआ, कई कहते हैं बहुत हुआ। दरअसल स्थिति क्या है नहीं जानते। आ, क्या लगता है मैडम, विकास कार्य नहीं हुआ? बहुत से लोग आरोप लगाते हैं कि विधायक किसी को सुनते ही नहीं।
नहीं हुआ है, कार्य हुआ है, लेकिन कार्यकर्ता नाराज है, कार्यकर्ता का सम्मान नहीं हुआ, बस और कुछ नहीं है।
अच्छा, सम्मान नहीं हुआ। आपको भी यही लगता है?
कार्यकर्ता का सम्मान है।
जी सही बात है।
नहीं, कार्यकर्ता का सम्मान क्यों नहीं हो पाया? क्या
नहीं मतलब ऐसे कि जैसे कि मतलब हमारे कार्यकर्ता हैं, दिलो जान से लगते हैं, 24 घंटे में से 20 घंटे लगाते हैं पार्टी के लिए इलेक्शन के टाइम में, तो वो सामान जो पहले शुरू से मिलता है वो नहीं मिला आपकी बार।
नहीं, मैं सुना आप विधायक के घर जाते हैं, विधायक भी आपको पूछते नहीं, ऐसा है?
वो तो सुनने में आया,
आपको भी ऐसा ही लगता है जी?
सभी को ऐसे लगता है।
आप, आप कभी अपनी बात को लेकर, क्योंकि देखिए आप कार्यकर्ता हैं, लोग से मिलती होंगी और जब आ, मिलने जाती हैं विधायक को समस्या बताते हैं तो सुनते हैं कि नहीं सुनते आपकी बात?
देखिए, बात यही है कि भाई जो कार्यकर्ता जाता है अपनी कोई शिकायत लेके या कुछ है, अगर वो सुन भी लेते हैं, लेकिन कुछ लोग विधायक जी के अलावा भी कुछ लोग बैठे हैं कि जो विधायक जी से मिलने ही नहीं देते हैं और इंसल्ट कर देते हैं और बाहर भेज देते हैं, कुछ ऐसा है। हाँ जी।
आत्म आ, आत्मसम्मान एक बहुत बड़ी चीज है और सबसे बड़ी बात है कि अगर जो कोई आपके लिए आज देखिए राजनीति में काम करना समाज सेवा, राजनीति में काम करने के लिए पैसा नहीं देता। जब भी आप पार्टी या कार्यकर्ता बनेंगे तो उसके लिए कोई पेमेंट नहीं होती, उसका कोई सैलरी शेड्यूल नहीं होता, लेकिन एक सम्मान बहुत बड़ी बात होती है, आपको सम्मान मिले। कुछ और लोग, आपको लगता है बाबू जी वाकई कार्यकर्ताओं की सुनवाई नहीं हो रही है?
बिल्कुल ठीक है।
ऐसा क्यों?
अब ये तो विधायक जाने और दूसरे लोग जो पार्टी के कार्यकर्ता वो पीछे हो गए, नए लोग आगे आ गए।
अच्छा, तो फिर पचहत्तर प्लस आएगा कैसे आपके पास?
आएगा, वो पार्टी के नाम से आएगा, परंतु जहां सवाल पर्सन का है वो आप देखिए, हम कुछ भी कहना नहीं चाहते इसके बारे में।
अच्छा जी, आपको भी क्या लगता है जी, विधायक साहब कार्यकर्ताओं की नहीं सुनते, इसीलिए स्थिति ऐसी परिवर्तित दिख रही है आपको?
बिल्कुल नहीं सुनते जी, बिल्कुल ही नहीं सुनते। उनका तो ऐसा ट्रेडिशन है कि घिरे हुए हैं कांग्रेस के, जो पुराने कांग्रेसी थे वो उन्हीं के साथ ये घिरे हुए हैं या अपना परिवार के साथ घिरे हुए हैं, अपने परिवार के दो चार लोग और बाकी जो congress से जो इन, इनको आए हैं उन्हीं के साथ जुड़े रहते हैं। कोई अपने जो पक-, मैं पचास साल से जनसंघ में हूँ या आरएसएस में हूँ, bjp में हूँ, एक वर्ड तक एक जाओ तो पूछते तक नहीं है हमें।
लेकिन Ambala लेकिन माना जाता है कि Ambala शहर के जो विधायक हैं उनके मुख्यमंत्री मनोहर लाल से बहुत नजदीकी हैं और बहुत अच्छे काम करा लेते हैं, फिर भी अगर कार्यकर्ताओं ने सुने तो जीत कैसे हो सकती है?
तो इस बात का घमंड हो गया ना इनको। इसका मतलब है कि विधायक जी को इस बात का घमंड है कि मेरे चीफ मिनिस्टर से रिलेशन है और मेरे वो है और हम जिसको मर्जी जो मर्जी कह दें।
आप सुन सकते हैं, दरअसल ये कार्यकर्ताओं का दर्द है और जब आपकी सेना दरअसल सही तरीके से चुनावी युद्ध नहीं लड़ेगी तो चुनाव सेनापति कैसे जीतेगा। और स्थिति आपके सामने है कि कार्यकर्ता कह रहे हैं कि जो यहाँ इस विधानसभा के जो सेनापति हैं, जो अभी मौजूदा विधायक असीम गोयल, वो अपने कार्यकर्ताओं की नहीं सुनते हैं, तो आपके झंडा, बैनर, पोस्टर अगर कोई और नहीं उठाएगा तो जनाब आप चुनाव कैसे जीतेंगे? आपको भी ऐसे लगता है सर?
बिल्कुल ठीक कह रहे हो जी आप, ऐसा ही लगता है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक रहता है। चलो जो वो कर रहे हैं ठीक है, उन्होंने उनके मन की अपनी सोच है, लेकिन कहने का मतलब है पाँच साल हो गए हैं वो कुर्सी से थक चुके हैं और अब आगे हमारे कार्यकर्ता जी हैं श्री जगमोहन लाल कुमार जी हैं, हमारे पचास साल से पार्टी में एक कार्य कार्य कर रहे हैं। उनके पिताजी भी तीन बार <clears throat> एमसी रहे हैं यहाँ पे और पैंतीस साल से ये काम कर रहे हैं हमारे जगमोहन लाल कुमार जी। कार्यकर्ता को देखते हैं, चार विधानसभा इनके अंदर आती हैं, चार विधानसभा इनके अंदर आती हैं और चारों के चारों विधानसभा के कार्यकर्ता सब इनके साथ हैं, कंधे से कंधा मिला के चल रहे हैं। और अब एक बार
मौजूदा मौजूदा विधायक की क्या स्थिति है? क्या मतलब उनका जनाधार खत्म है, कार्यकर्ताओं से तो फिर चुनाव कैसे जीतेंगे? वो तो कह रहे हैं मैं मजबूत और प्रबल दावेदार।
हमारी पार्टी सब कुछ देखती है, मेरे पास और भी कई मिसालें हैं, मैं आपको दे सकता हूं। उनको टिकट पार्टी नहीं देने वाली जनाब, पार्टी टिकट नया उम्मीदवार उतारेगी, वही जीतेगा। और सबसे प्रबल दावेदार हमारे पास हैं श्री जगमोहन लाल जी हैं, पचास साल पचास साल से पार्टी से जुड़े हुए हैं सर।
प्रबल दावेदार हमारे हमारे हैं, उनसे ज्यादा प्रबलदार हैं
और नया नया नए आदमी को मौका देना चाहिए, पांच साल बहुत होते हैं।
पार्टी से।
बहुत सही, आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है और शायद मुझे लगता है कि पार्टी भी विचार कर रही है कि कुछ नए लोगों को टिकट दी जाए, पुराने विधायक को टिकट काट जाए।
जगमोहन लाल जी होनेस्ट मिसाल है।
जो माहौल लगता है उस हिसाब से तो ऐसा ही लगता है कि शायद असीम गोयल जी का इस बार पत्ता साफ है। आपको भाई साहब ऐसा ही लगता है पत्ता साफ है?
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको भी यही लगता है सर विधायक साहब का जीरो बटा जीरो है?
ऐस, ऐसे है जी, बात विधायक की नहीं है, बात यहाँ पे है मनोहर लाल जी की।
अच्छा
हमारे मनोहर लाल जी एक संत मुख्यमंत्री है, उन्होंने बिना भेदभाव से यहाँ पे काम किया। यदि लोकल कोई इशू है तो वो है, उसको तो कोई नकार नहीं सकता का लोकल इशू है। पर मनोहर लाल जी ने जो टोटल हरियाणा में काम किया है, एक संत मुख्यमंत्री ने जो काम किया है, जो Ambala में विकास कराया है।
मैं कहता हूँ मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने बहुत काम किया, लेकिन स्थिति तो आपके सामने, लोग विधायक से नाराज हैं और मुख्यमंत्री मनोहर लाल चुनाव नहीं लड़ने वाले Ambala शहर से। चुनाव तो विधायक का जो, जो है यहीं के लोग लड़ेंगे और अभी तक जो प्रबल दावेदारी के रूप में असीम गोयल कर रहे हैं, तो जब लोग नाराज हैं तो जीतेंगे कैसे?
नहीं, दावेदारी तो मैं भी कर रहा हूँ, दावेदारी कौन नहीं कर रहा है? हमारे जगमोहन जी कर रहे हैं, दावेदारी कर रहे हैं और कर रहे हैं, दावेदारी कर रहे हैं। जो अच्छे दावेदार है संगठन देखेगा, संगठन के पास सारी रिपोर्ट गई है, यहाँ की सारी जो दिनचर्या है सारी संगठन को पता है। संगठन जो है वो बदलाव की तरफ अग्रसर है, बात खत्म हो गई।
तो दरअसल लोग चाहते हैं कि इस बार जो मौजूदा विधायक है उनको हटाया जाना चाहिए और टिकट नहीं को दे। जिन जगमोहन जी की बात करें उन्हीं के पास चलते हैं।
आपने तो सुना, मुझे तो कहने की ज़रूरत नहीं है। लोग कह रहे हैं कि विधायक से लोग नाराज़ हैं, उनके पास जाते सम्मान नहीं मिलता, और एक कार्यकर्ता एक ऐसा होता है जो ना तो तनख्वाह लेता है ना ही कोई पैसे लेता है, वो तो आपका झंडा और बैनर निस्वार्थ भाव से उठाता है। फिर कार्यकर्ताओं की पूछ नहीं होगी तो पार्टी जीतेगी कैसे?
आज हरियाणा के अंदर मनोहर लाल जी ने जितना विकास कराया, आज तक पचास सालों में विकास नहीं हुआ। आज एक ईमानदार सरकार, संत मुख्यमंत्री, आज उन्होंने नब्बे की नब्बे विधानसभा में विकास कराया। हम ये नहीं कह सकते कि Ambala में जितना विकास हुआ उतना कैंट में नहीं हुआ, जितना करनाल में हुआ उतना ही पानीपत में हुआ। नब्बे की नब्बे विधानसभा में उन्होंने विकास कराया। उन्होंने कहा कि हमारे संतालीस विधायक हैं, एक हमें आजाद बाद में हमारा एक विधायक जींद से जीता, मिड्डा जीते और पांच का समर्थन था, तिरपन विधायक था, परंतु उन्होंने नब्बे की नब्बे विधानसभा में विकास कराया। उन्होंने हरियाणा एक हरियाणवी एक लेकर चले और हर एक विधानसभा में हर आदमी का सुख दुख का ध्यान रखा और विकास भी कराया। और आज हम हरियाणा के अंदर पचासी का नारा दिया, पर भारतीय जनता पार्टी पचहत्तर से ज़्यादा पचासी सीटें जीत का है। जो पचहत्तर प्लस का नारा था, परंतु आज पचासी सीटें जीतने जा रही है।
आपके विरोधी खासकर जो दूसरी पार्टी से लोग हैं, चाहे हम यहीं से बात करें जो अपने चुनावी दावेदारी ठोक रहे हैं, हरपाल जो कह रहे हैं वो Ambala शहर के लाल हैं, वो कहते हैं कि सात करोड़ रुपए का आपने तीर धनुष बनवा दिया यहाँ पर, और सात करोड़ रुपए अगर स्कूल में देते तो आज शिक्षा व्यवस्था और जो स्कूलों की हालत जर्जर है, जहाँ पे कच्चे जो कड़ियों वाले कमरे बने हुए वो ठीक हो सकते हैं। आपको लगता नहीं कि पहले स्कूल देखना चाहिए या पहले साज सजावट पर ध्यान देना चाहिए?
उसमें हर चीज़ पे ध्यान देना चाहिए, चाहे उसमें सज्जा का हो वहाँ भी ध्यान देना चाहिए, शिक्षा का हो वहाँ शिक्षा सदन हमने यहाँ पे Ambala में मुख्यमंत्री शिक्षा सदन बनवाया, स्कूलों के अंदर भी हमने काम किया, और हॉस्पिटल के अंदर आज आप किसी भी हॉस्पिटल में हमारे हरियाणा में जाओ, कितना आज हर एक पेशेंट को दवाई फ्री मिल रही है। आज कितना बदलाव है हॉस्पिटलों के अंदर, जो पी ए पी एस सी नए बन रहे हैं, कितने चौड़ मस्तपुर में बना, Ambala कैंट में बना, पूरे हरियाणा में बन रहे हैं। हर तरफ भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री ध्यान दे रहे हैं। आज अगर हम शमशान घाट के, उन्होंने कहा हरियाणा के अंदर जितने भी शमशान घाट हैं उनके हर एक के अंदर चार दीवारी होनी चाहिए, शेड होना चाहिए, पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, सड़क होनी चाहिए।
लोग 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 यहाँ के लोग कहते हैं कि जब बरसात आती है तो जल भराव की स्थिति बड़ी ज़्यादा होती है, तो पाँच साल में आपको लगता नहीं कि इसको दूर करने की जरूरत थी?
उन्होंने हर एक चीज के ऊपर ध्यान दिया है। जो Ambala है एक वो जैसे आप एक कटोरा कहते हैं कि बीच में साइडों में ऊंचा है, बीच में डाउन है, तो उसके अंदर मुख्यमंत्री हमारे बदलाव किया है, काफी हद तक सुधार हुआ है। जो कमी पेशी है वो अगले हम पांच साल में पूरा करेंगे।
विनोद शर्मा जो पूर्व में केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और हरियाणा में पहले कैबिनेट मंत्री भी रहे हैं, वो भी यहाँ से दावेदारी के रूप में चुनाव लड़ते हैं और हमेशा ताल ठोकते हैं। इस बार भी माना जा रहा है कि वो चुनाव लड़ेंगे, तो आपको लगता नहीं कि अगर आपको टिकट मिलती तो कड़ा मुकाबला होगा?
विनोद शर्मा जी अगर चुनाव जीतते हैं, चुनाव लड़ते हैं, तो बिल्कुल भी कहीं मुकाबला ही नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी मुझे अगर संगठन चुनाव लड़वाता है तो यहाँ से पचास हजार प्लस से हम जीतेंगे, कहीं भी आपको नीचे मुकाबला दिखेगा ही नहीं।
तो नाराज कार्यकर्ताओं को कैसे मनाएंगे आप लोग?
कार्यकर्ता कोई नाराज नहीं है।
अरे ना, इनके साथ सब है, सब इनके साथ है।
पूरे जी, पू, पूरे जिले के अंदर चारों विधानसभा, एक जिला अध्यक्ष का काम क्या होता है, संगठन को मजबूत करना, और मैंने पूरी चार विधानसभा संगठन को मजबूत किया और सभी कार्यकर्ताओं को साथ लेकर चला हूं। और Ambala में संगठन मजबूत है, हर विधानसभा, हम चार विधानसभा हैं मेरे जिला के अंदर, हम पिछली बार भी चार विधानसभा जीते थे और इस बार भी चारों विधानसभा भारी बहुमत से जीतेंगे। और कार्यकर्ताओं का कहीं पार्टी से कोई रोष नहीं है, पार्टी से कोई नाराजगी नहीं, पार्टी के साथ वो खड़ा है।
आपने, आपने दावेदारी ठोक दी है?
हाँ, मैंने संगठन के आगे बात रखी है, संगठन जो संगठन करेगा अच्छा करे, टिकट मैं, क्योंकि मेरा परिवार सन अठावन से लगा हुआ है, इकसठ साल हो गए पार्टी से जुड़े हुए। मेरे पिताजी पहले चौंसठ में चुनाव लड़े थे नगर पालिका का, और फिर उसके बाद पार्षद भी सत्तासी में रहे, और मैं अठासी से वा, एक वार्ड का अध्यक्ष बना था, और मुझे पंद्रह साल जिला में हो गए। जिला में मैं सचिव रहा, उपाध्यक्ष रहा, कोषाध्यक्ष रहा, जिला का महामंत्री रहा, अभी मैं मौजूदा में जिला अध्यक्ष हूँ, और इस नाते में अपनी टिकट मांग रहा हूँ, हक मांग रहा हूँ।
ये कार्यकर्ताओं के खिलाफ।
तो दरअसल कार्यकर्ता कहते हैं कि जो मौजूदा विधायक है वो उनकी सुनते नहीं, तो जाहिर तौर पर अगर आपको ये सीट जीतनी है तो आपको जरूर चाहिए कि कार्यकर्ताओं की आवाज़ सुने, क्योंकि जो आपका झंडा बैनर पोस्टर उठाते हैं उनको पता होता है कि आखिर आपको वोट देने वाला कौन है। लेकिन मौजूदा विधायक के खिलाफ कार्यकर्ताओं में भी रोष है, तो विपक्षी पार्टियां तो जाहिर तौर पर कहेंगे कि वो चुनाव इस इलाके से जीतेंगी, लेकिन जब वोट पड़ेंगे और जब वोटों की गिनती होगी तो स्थिति बिल्कुल स्पष्ट होगी कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी के पचहत्तर प्लस मिशन में Ambala शहर का क्या सहयोग है। इस कार्यक्रम में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।